So hey guys and यार welcome into the POKE MATRIX. और यार इस साल की शुरुआत ही कुछ ऐसी हुई है कि यार मैं वीडियो काफ़ी कम डाल रहा हूँ। तुम लोगों को पता ही होगा मैंने इस वीडियो के अलावा एक ही वीडियो अपलोड की नए साल में। सिंस यार ऐसा इसलिए हुआ था क्योंकि यार मैं व्यूज, सब्सक्राइबर्स, लाइक और इस सब के पीछे भागना चालू कर दिया था मैंने, और व्यूज़ नहीं आ रहे हैं देखकर मैं और भी ज़्यादा डिमोटिवेट हो गया, जिसकी वजह से मैंने वीडियोस डालना ही बंद कर दी। लेकिन फिर एक यूट्यूबर की वीडियो से मुझे अपना सही पर्सपेक्टिव समझ आया कि यार वीडियो तो मैं खुद की खुशी के लिए बनाता था ना। तो हे गाइज एंड यार welcome back. तो यार आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि यार Brock Return होने वाला है और ऑफ कोर्स यार ये एक लेजेंड Arceus का आर्क आने वाला है हमारे पोकेमॉन जर्नीज में, और यार ये एक स्पेशल आर्क होने वाला है। सिंस यार तुम लोग जानते हो भाई इस 18 तारीख को लेजेंड Arceus पोकेमॉन की अब तक की सबसे बड़ी और सबसे पहली ओपन वर्ल्ड गेम है, और यार बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग गेम है भाई, वो रिलीज़ होने वाली है। और यार ऑफ कोर्स इसके रिलीज़ करने के लिए भाई वो लोग कुछ ना कुछ स्पेशल तो करेगी ही पोकेमॉन वाले, क्योंकि यार वो अपनी एनिवर्सरी को तक नहीं छोड़ते हैं। तो यार इतना बड़ा गेम उन लोगों ने लॉन्च किया है जिसकी हाइप इतनी ज़्यादा बना के रखी है कि मैं क्या ही बताऊँ। और यार उसी गेम के एक टाइप से प्रमोशन वगैरह के लिए ये एक स्पेशल लेजेंड Arceus आर्क बनाया गया है, जहां पर भाई देख सकते हो तुम लोग हिसुई मतलब जिस भी रीजन पे हमारा लेजेंड Arceus बेस्ड है भाई, वो उन्हीं की तरह इन्होंने कपड़े पहने हैं डॉन और बाकी सब ने। और इसके अंदर टीम गैलेक्टिक भी अपीयर होने वाली है और यहाँ पे ब्रॉक भी आने वाला है। अगर तुम लोग पोकेबॉल्स को देखो तो यार ये जो पोकेबॉल है ये गेम के अंदर भी ऐसे ही डिज़ाइन वाली मिलेगी। और यार मेन बात तो ये है कि क्या गेम में जो पोकेमॉन की न्यू फॉर्म्स हम लोगों को देखने के लिए मिले हैं वो हम लोगों को एनिमे में भी देखने के लिए मिलेंगे या नहीं। और यार ऊपर से यहाँ पे ब्रॉक भी रिटर्न होने वाला है, और यार सब लोग भाई काफ़ी ज़्यादा हाइप्ड है इस चीज़ के लिए कि यार ब्रॉक कब रिटर्न होने वाला था। और यार इस बार देखा जाएगा कि यार ब्रॉक का जो कि स्टीलेक्स है वो कैसा दिखता है। वैसे वो चेंज तो हुआ नहीं होगा, लेकिन ऑफ कोर्स यार पुराने पोकेमॉन्स को इन फ्यूचर फिर से देखना कितना ज़्यादा मज़ा आता है ना। और यार काफ़ी ज़्यादा लंबे टाइम के बाद ब्रॉक जैसे एकदम मतलब लेजेंडरी कैरेक्टर को भाई रिटर्न किया जा रहा है। और यार इस स्पेशल आर्क में भाई हमारा Arceus तो पक्का ही अपीयर होने वाला है, और इसके अंदर लेक गार्डियंस भी आएंगे। और यार जैसे कि मैंने तुम लोगों को अपने पिछली एक वीडियो में ही क्लियर कर दिया था, जहाँ पर डीएलगैन Arceus है वहाँ पे भाई लेक गार्डियंस ना आए ऐसा कैसे नहीं हो सकता। और यार ये चीज़ इस आर्क में कंप्लीट होने वाली है। पिछले मतलब उस वाले आर्क में भाई डीएलगा एंड पालकिया को भाई शांत तो करा दिया था, लेकिन उसके बाद अभी आर्कियस का आना तो बाकी था। और यार वही आर्क यहाँ पे एक टाइप से कंटिन्यू होगा। और यार यहाँ पे टीम गैलेक्टिक फिर से आने वाली है। मैंने तो पहले ही बोला था यार कि टीम गैलेक्टिक लेक गार्डियंस को फिर से मतलब कंट्रोल करेगी, और जहाँ पे भी भाई लेक गार्डियंस डीएलगा आर्कियस है वहाँ पे टीम गैलेक्टिक तो रहेगी। अब यार हम लोगों को डायमेंशन 21 के बारे में भी पता लगेगा इस मतलब आर्क में कि यार जो कि वो जो टीम गैलेक्टिक के लीडर ने जो डायमेंशन बनाया था वो एकदम रियल है नहीं है, उसके बारे में सब कुछ हम लोगों को ये क्लियर होने वाला है इस एपिसोड में। और यार बाकी सब ने जो कि ये आउटफिट्स पहनी है ये मुझे काफ़ी ज़्यादा सही लग रही है यार। गेम में तो अपना कैरेक्टर ऐसे ही रहेगा, लेकिन यहाँ पे और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और यार इस वाले मतलब जो कि आर्क है इसके अंदर हम लोगों को आर्कियस अपीयर होते हुए दिखेगा, और इस बार शायद भाई आर्कियस ज़रा मार धाड़ मुकालात भी कर ले, और काफ़ी ज़्यादा सही वाला आर्क रहने वाला है। और यार अब वीडियो रेगुलरली आएगी एक दो दिन में, और होपफुली तुम लोगों ने सेकंड चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। वहाँ पर मैं पोकेमोन यूनाइट, एनीमे रिव्यूज़ कुछ भी डाल देता हूँ यार, ठीक है, इतना याद रखो बस। और चैनल अगर तुम लोग मेरे इस चैनल पर नए हो तो यार सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। और यार मैं मिलता हूँ सभी से अगले वीडियो में किसी नेक्स्ट लेवल के टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।